ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि बैकुंठ चतुर्दशी का दिन आ गया है। जो बैकुंठ चतुर्दशी है वो 6 तारीख को यानी 6 नवंबर को शाम को 4 बजे लग रही है और 7 तारीख को शाम को 4 बजे तक रहेगी। तो इस उपाय को इसके बीच में आपको करना है, ठीक है। एक दीपक आपको अपनी टोटी जहां से पानी निकलती है वहां पे लगाना है और आपके घर में कभी भी किसी भी चीज़ को लेकर के कमी नहीं होगी। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझा रहा हूँ, करके देखिएगा, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें, हमेशा की तरह कहूँगा चैनल को subscribe ज़रूर करना। आप लोग ये जो फोटो स्क्रीन पर देख रहे होंगे ये आपको कुछ देखा देखा सा लग रहा होगा। देखो, इसकी मैंने एक वीडियो बनाई थी कि तेरह दीपक लंबी बत्ती के और एक दिया गोल बत्ती का। ये वही वीडियो है जिसमें चौदह दीपक आपको लगाने हैं। लेकिन मैंने आपको दो चीज़ें उस वीडियो में नहीं बताई, एक चीज़ें उस वीडियो में नहीं बताई, ठीक है। देखो वो कौन सी चीज़ें हैं। आपको जो चौदह दीपक लगाने हैं ना, चौदह फोर्टीन दीपक आप लगाओगे बैकुंठ चतुर्दशी के दिन, लेकिन टाइम समझ लो, रात में ग्यारह बजे से लेकर के साढ़े बारह बजे के बीच में। कब? रात में ग्यारह बजे से लेकर के साढ़े बारह बजे के बीच में क्या करना है, आपके घर में जहां पर भी जलाशय हो, जहां पे जल का स्रोत हो, चाहे वो टोटी हो या फिर अगर आपके घर में टोटी नहीं है, नल है, तो वहां पर आपको एक दीपक जरूर रखना है। इससे क्या होता है, आपके घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होती है, धन की कमी नहीं होती। ये दीपक आपको अलग से नहीं लगाना है, जो चौदह के चौदह दीपक आप लगाओगे उन चौदह दीपक में से एक दीपक आपको अपनी नल टोटी के पास लगाने हैं, ठीक है। पहला पहली चीज समझ। अब आप ये कहोगे भैया यहाँ पे जो हम लगाएं वो लंबी बत्ती का लगाएं या गोल बत्ती का लगाएं, तो यहाँ पर आपको लंबी बत्ती का दिया लगाना है, क्योंकि लंबी बत्ती लगाने का मतलब होता है कि हमको इसमें वृद्धि चाहिए, बढ़ोतरी चाहिए, ठीक है। पहला चीज हो गया। दूसरी चीज, जो दीपक आप लगाओगे उन चौदह दीपकों के बीच में से वो दूसरा दीपक आप लग, को लगाना है माता तुलसी के पेड़ के नीचे, और माता तुलसी के पेड़ के नीचे हमेशा गोल बत्ती का दिया लगता है, इस बात का विशेष ध्यान रखना, ठीक है। तो पहला दीपक आपको अपने नल टोटी या फिर जहां पे जलाशय है वहां पे लगाना है। दूसरा दीपक आपको माता तुलसी के पेड़ के नीचे लगाना है गोल बत्ती का, रात में ग्यारह बजे से लेकर के साढ़े बारह बजे के बीच में कभी भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। बाकी जितने भी दीपक हैं, मैंने इससे पहले वाले जो वीडियो बनाई थी उसमें आपको बताया था कि बाहर आप लगा सकते हैं और जो भी आपको जहां पे लगाना है मैंने बताया था, बार बार उस चीज़ को रिपीट नहीं करूंगा, ठीक है। कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हैं। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को subscribe करिएगा और हाँ, वीडियो लाइक ज़रूर किया करिए अगर आपको पसंद आती है तो। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।